पहली चीज तुम खुद डिसाइड करो तुम्हें क्या चाहिए, फिर उसके बाद उसकी तैयारी शुरू करो। जे एडवांस बहुत अलग पेपर है, ऐसा क्वेश्चन आएगा कभी तुम देखे नहीं होगे जीवन में, वो कभी आज तक बना ही नहीं होगा उस फॉर्मेट का, ना क्वेश्चन देखे होगे ना तुम लगाए होगे। ये वीडियो ऑन डिमांड वीडियो है। आप सभी लोगों के बार बार कमेंट्स आ रहे थे कि भैया आईआईटी के बारे में कंप्लीट डिटेल बताइए, neet के बारे में कंप्लीट डिटेल बताइए। तो इस चैनल पर जितनी भी चीजें आप कमेंट में लिखते हो दोस्त, उसकी प्रॉपर चीजें हम एनालिसिस करते हैं। उसके बाद जितने भी आपके रिक्वायरमेंट्स होती हैं उनको पूरा करने के लिए जितनी भी वीडियोज बनानी पड़े हम बनाते रहते हैं। तो आपसे एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट रहेगी स्टार्टिंग में ही कि आप पहले तो ये बताओ आपका फ्यूचर गोल क्या है, आईआईटी को टारगेट कर रहे हो, neet को टारगेट कर रहे हो या फिर किसी और फील्ड को टारगेट कर रहे हो। अगर उससे रिलेटेड भी कोई आपको वीडियो चाहिए तो वो भी कमेंट बॉक्स में बताइए। तो आज की इस वीडियो में बहुत ही प्यारा सा टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं, आईआईटीज क्या होते हैं, इनकी प्रॉपर डिटेल के बारे में समझेंगे, कितनी आईआईटीज हैं, इनकी Eligibility क्राइटेरिया क्या है, कैसे हम इसमें एंट्री ले सकते हैं, कैसे इसका एग्जाम कब कब होता है, किस लेवल पर हम जाके इस एग्जाम को दे सकते हैं, कितनी बार एग्जाम को दे सकते हैं, एग्जाम को देने से क्या क्या फायदे होंगे, कौन कौन से कोर्स हमें मिलेंगे, हर एक चीज की डिटेल हम इस वीडियो में समझ रहेंगे। और बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपकी रहेगी, तो मेरी रहेगी आपसे कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक जरूर करना और एक प्यारा सा कमेंट कुछ भी जरूर कर देना। तो अगर आईआईटी की बात करें तो आईआईटी सिंपल सी बात है क्या, आईआईटी, आईआईटी दो आई मिल रहे हैं एक टी मिल रहा है। आई का मतलब इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। अगर मैं बात करूं ये है क्या, तो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स के थ्रू आपको वेरियस फील्ड में स्टडी कराता है। जैसे मैं रिसर्च की बात करूं, रिसर्च की आपकी स्टडी कराता है, टेक्नोलॉजी में आपको स्टडी देता है, इंजीनियरिंग में आपको स्टडी देता है, और भी वेरियस फील्ड्स हैं जहां ये आपको स्टडी प्रोवाइड कराता है। बट ग्रेजुएशन लेवल पर, पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पर और भी बहुत सारे लेवल्स हैं जहां पे ये चीजें कराता है। बट आज की इस वीडियो में हम सिर्फ ग्रेजुएशन लेवल की बात कर रहे होंगे कि आईआईटीज में ग्रेजुएशन लेवल पर हमें क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं और किस लेवल पर ये अपॉर्चुनिटी हमें मिलती है। So hello everyone, welcome back to Rankers class nine tenth N N T S C channel, this is Kunal. तो सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले तो ये समझते हैं कितनी आईआईटीज अच्छा है इंडिया में। अगर इंडिया की बात करें तो टोटल कितनी आईआईटीज इंडिया में एग्जिस्ट करती हैं, तो ओवरऑल 23 आईआईटीज। अगर मैं बात करूं नंबर ऑफ आईआईटीज की तो ओवरऑल 23 आईआईटीज एग्जिस्ट करती हैं अभी इंडिया में। अब इनके नंबर बाय नंबर हम बात करते हुए चलेंगे, बट यहाँ पर एक चीज़ आपको दिख रही होगी, एनआईआरएफ रैंकिंग। ये एक भी, ये एक भी एक संस्था है जो हर इंस्टीट्यूट को उसकी रैंकिंग प्रोवाइड करती है। जो भी रैंकिंग आपको दिख रही है वो इंजीनियरिंग के क्षेत्र में है, मतलब कौन से ऐसे इंस्टीट्यूट है जो इंजीनियरिंग के लिए बेस्ट चीज़ें प्रोवाइड करते हैं, तो उनकी रैंकिंग के अकॉर्डिंग पे आपकी यहाँ पे कॉलेजेस लिखे हुए हैं। अब भली बात ही आपने बहुत अच्छे तरीके से सुना होगा आईआईटी मद्रास के बारे में। बहुत सारे बच्चे जिनका ड्रीम है भाई, तो उनका ड्रीम कॉलेज भी होता है आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी मद्रास, है ना, ये सारे ड्रीम कॉलेजेस होते हैं आपके। तो आईआईटी मद्रास जो कि टॉप पे आपको दिख रहा है, सेकंड वन आईआईटी दिल्ली, हो सकता है ये भी आपका ड्रीम कॉलेज है। और हाँ, एक चीज और कॉलेज कमेंट करके बताना, अगर आपने सोचा हुआ है तो आपका ड्रीम कॉलेज कौन सा है। अगर आप आईआईटी के बारे में सोच रहे हो या फिर neet के बारे में सोच रहे हो तो किस कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हो। पहले से अगर तुम्हारा चलता रहेगा थॉट्स ना, आप देखो बार बार जब कमेंट करोगे आपके सबकॉन्शियस माइंड में वो चीजें चलती रहेंगी, मुझे इसी कॉलेज में जाना है। जब आज मान लो तुमने कमेंट किया, 4 साल बाद जब तुम उस कॉलेज में पहुंच जाओगे और कभी इस कमेंट पर लौट के आओगे, देखोगे भैया को मैंने ये चीज़ बोली थी और मैंने इस चीज़ को हासिल किया है, तो तुम्हें खुद पे कितना गर्व होगा कि हाँ मैंने एक चीज़, एक चीज़ कभी इस चीज़ को मैंने भैया से बोला था कि ये चीज़ मुझे पाना है और मैंने पाया उसको। तो इस चीज़ को कमेंट करो, बार बार आके हर महीने में वो कमेंट देखा करो कि तुम जिस चीज़ को कमेंट किया उस चीज़ के लिए वर्क कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। तो third college that is IIT Bombay, IIT Kanpur, IIT Kharagpur, IIT Roorkee, IIT Guwahati, IIT Hyderabad. IIT Kharagpur दिख रहा है जो कि सबसे फर्स्ट आईआईटी है पूरे इंडिया की हमारी, उन्नीस सौ इक्यावन में ये स्टैब्लिश की गई थी, फर्स्ट आईआईटी ऑफ इंडिया। तो ये भी याद रख लो, यूपीएससी पेपर में शायद आ जाए, वैसे नहीं आएगा। तो ये कुछ एनआईआरएफ रैंकिंग है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ तक आपके टॉप कॉलेजेस हैं जो कि इंजीनियरिंग के लिए प्रोवाइड किए जाते हैं। फिर IIT Dhanbad, IIT Indore, IIT Varanasi जिसे आईआईटी बीएचयू भी हम बोलते हैं। मैं अगर बनारस का हूँ तो मुझे एटलीस्ट इसके बारे में कंप्लीट डिटेल होगी। IIT Ropar, IIT Patna, IIT Gandhinagar, IIT Bhubaneswar, IIT Mandi, IIT Jodhpur. तो ये इनके टॉप रैंकिंग्स हैं और ये कहाँ कहाँ लाई करते हैं ये इधर आपको दिख रहे होंगे। IIT Tirupati, IIT Bhilai, IIT Goa, Jammu, Dharwad and Palakkad. तो इतनी आईआईटीज आपके सामने हैं, है ना। तो ये तो हो गई भाई 23 आईआईटीज। अब इसमें से तुम डिसाइड कर लो तुम्हें कहाँ जाना है, किसका कैंपस के अकॉर्डिंग तुम्हें जाना है या फिर रैंकिंग के अकॉर्डिंग जाना है, तुम्हारा ड्रीम कहाँ है, वो चीज़ तुम अभी से डिसाइड कर लो, है ना। गूगल पे, यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस देखते हो तो आईआईटीज़ की वीडियोस देख लो, कौन सा कैंपस कैसा, तो ये सब धीरे धीरे देखना शुरू करो। अगर मैं एडमिशन प्रोसीजर की बात करूं कि इस आईआईटीज़ में आप एडमिशन कैसे ले सकते हैं, तो उसके लिए एक बहुत ही प्यारा सा एग्जाम आपको देना पड़ता है जिसे हम जेईई बोलते हैं, ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन। जिसका फुल फॉर्म की बात करूं तो ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन। ये एग्जामिनेशन आपको दो पार्ट में कराया जाता है। सबसे पहले अगर पार्ट की बात करूं तो सबसे पहला पार्ट दैट इज जिसे हम आईआईटी जेई का, जिसका पहला पार्ट जिसे हम जेई मेन बोलते हैं। पहला पार्ट क्या भैया, जेई मेन। अब जेई मेन जो बच्चा क्वालिफाई कर लेगा, जेई मेंस को जो पास कर लेगा, वो फिर सेकंड पार्ट पर जाएगा which is JEE advanced, JEE advanced. तो दो एग्जाम्स हैं जिनके थ्रू आप इन आईआईटीज़ में एडमिशन ले सकते हो। बट कंप्लीट प्रोसीजर क्या है कि स्टेप वन विच इज आपको जेई मेंस का एग्जाम पास करना पड़ेगा। पहले इस एग्जाम को दोगे आप, क्वालिफाई करोगे। अगर आप ये एग्जाम पास कर जाते हो तो फिर आप सेकंड एग्जाम आपको कंप्लीट करना पड़ेगा, बीट करना पड़ेगा विच इज जेई एडवांस। और एक चीज़ अभी दिमाग में रखना, बहुत आसान एग्जाम नहीं है, बहुत टफ भी आप कंसिडर कर सकते हो क्योंकि इसके लिए हार्ड वर्क की ज़रूरत पड़ेगी आपको। स्मार्ट वर्क तो चलो आप बाद में करोगे, बट इनिशियल स्टेज पे आपको बहुत हार्ड वर्क की जरूरत पड़ेगी। तो अगर स्ट्रॉन्ग डेडिकेशन तुम्हारे अंदर है तो आप जरूर इस एग्जाम को टारगेट करने की सोचो, अगर नहीं है तो डेवलप करने की सोचो, अपने अंदर वो डेडिकेशन लाने की कोशिश करो। तो आगे हम स्टेज बाय स्टेज बात करते हुए चलते हैं। तो सबसे पहला स्टेज जो है हमारा जेई मेंस, इसके बारे में कंप्लीट डिटेल समझते हैं। तो इसके लिए Eligibility अगर मैं बात करूँ कि आप कब दे सकते हो, तो जेई मेंस की बात करूँ तो जब आप ये एग्जाम कब कब दे सकते हो, जब आप क्लास ट्वेल्थ में हो, जब आप क्लास ट्वेल्थ में हो तब आप इस चीज़ के लिए एलिजिबल हो। जब आप क्लास ट्वेल्थ में पहुंच गए और आपने क्लास ट्वेल्थ बोर्ड्स का एग्जाम देने वाले हो जिस ईयर में, उस ईयर में आप जेई मेंस का एग्जाम दे सकते हो। और कौन कौन सी ईयर्स में दे सकते हो भाई, ट्वेल्थ में तो दे ही सकते हो, फिर थर्टींथ इट्स मीन्स ट्वेल्थ के जस्ट एक साल बाद भी आप इस एग्जाम को दे सकते हो, और फिर आप फोर्टीन्थ में भी इसके एग्जाम को दे सकते हो। तो ट्वेल्थ में भी दे सकते हो, जिस साल आप ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम दोगे, थर्टीन मतलब जस्ट एक साल बाद भी आप दे सकते हो, एंड फोर्टीन दैट इज एक साल और बाद दे सकते हो विच इज जेई मेंस। तो स्टेज वन है, जब आप इसको क्वालिफाई करोगे तब जाके आप आगे जाओगे। तो सबसे पहले यहाँ पर अगर बात करें, हमने समझ लिया कब हम एग्जाम को देंगे, है ना। अब इसके बाद क्राइटेरिया क्या होगी, Eligibility क्या होगी, उसकी आगे बात करते हैं। बट यहाँ पे एक थोड़ा सा और बहुत मजेदार चीज़ हम लोग समझते हैं।
जेई अगर मैं बात करूं कंबाइंड एग्जाम है, दैट इज इसी के दो स्टेज हैं। पहला हमने देखा जेई मेन और दूसरा क्या है जेई एडवांस्ड। तो अगर मैं बात करूं कितने बच्चे इस एग्जाम को अपीयर करते हैं, ये भी समझना बहुत जरूरी है। तो अगर जेई की बात करूं तो लगभग दस, 10 से 12 लाख बच्चे इस एग्जाम के लिए अपीयर करते हैं। किस एग्जाम के लिए? जेई मेन के लिए अपीयर करते हैं। लगभग 10 से 12 लाख बच्चे अपीयर करते हैं। किस एग्जाम के लिए? जेई मेन, हर साल 10 से 12 लाख। अब आप सोचो कि ट्वेल्थ में भी दे सकते हो, थर्टीन्थ में भी दे सकते हो। अगर आपने ट्वेल्थ में नहीं क्वालिफाई किया, आप थर्टीन के लिए रीअपियर करोगे ही, तो आप फिर से आप कॉम्पिटिशन बढ़ा रहे हो, जो पिछले साल के बच्चे उनके लिए फिर से आप रीअपियर कर रहे हो। तो ये चीज़ चलती चली जाती है और लगभग 10 से 12 लाख बच्चे हर साल इस एग्जाम को देते हैं। और एग्जाम देने के बाद जेई मेंस में कितने बच्चे क्वालिफाई होते हैं, तो मात्र इसमें सॉरी हाँ इसमें मात्र 2.5 लाख बच्चे कंप्लीट कर पाते हैं, है ना। इसमें कितने बच्चे आ पाते हैं? 2.5 लाख बच्चे इस एग्जाम को पास कर पाते हैं। और इस एग्जाम को पास करने के बाद कितने बच्चे, 2.5 लाख बच्चे जब इस एग्जाम को पास कर पाते हैं, पास करने के बाद फिर वो जेई एडवांस्ड के लिए अपीयर होते हैं। फिर जेई एडवांस्ड के बाद आपको आई आई टीज़ मिलती है। तो एग्जाम जेई मेंस इसके थ्रू मिलता है क्या क्या है, ये चीज़ें पहले हम डिस्कस कर लेते हैं। अगर जेई मेंस ही सिर्फ आपने पास किया हुआ है, सिर्फ आपने जेई मेंस को ही पास किया हुआ है, फर्दर आप जेई एडवांस में अपीयर होते हो और उस एग्जाम को मान लीजिए आप पास नहीं कर पाते हैं, तो जेई मेंस के थ्रू क्या क्या, पहला एग्जाम उसके थ्रू क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, तो आपको national institute of technology, that is जिसे हम एन आई टी बोलते हैं, या फिर ट्रिपल आई टी, है ना, ट्रिपल आई टीज़ होती हैं। इसमें 3 आई है, डिफरेंस है, आईआईटी में 2 आई होता है, यहाँ पे 3 आईज हैं। और कुछ गवर्नमेंट फंडेड टेक्नोलॉजीज भी होती हैं, इंस्टीट्यूट भी होते हैं, उनमें भी आपको एडमिशन्स मिलते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर कुछ स्टेट गवर्नमेंट के भी कॉलेजेस होते हैं जो भी आपको वो भी मिलते हैं। जैसे हम जानते हैं हमारे यूपी में अगर हम बात करें तो ए के टी यू था पहले, उनके भी कॉलेजेस अब जेई मेंस के ही मार्क्स पे आपको मिलते हैं। तो अगर जेई मेंस आप पहला स्टेज बस क्वालिफाई करते हो, पास कर पाते हो, तब आपको क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ है, एन आई टीज़ है, ट्रिपल आई टीज़ है, जी एफ टी आईज है, कुछ स्टेट गवर्नमेंट कॉलेजेस भी अब इनके थ्रू एडमिशन लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ ट्वेल्थ है, ट्वेल्थ में आप दे सकते हो एग्जाम को, थर्टीन में दे सकते हो, फोर्टीन में दे सकते हो। कितने बच्चे टोटल अपीयर होते हैं, 12 लाख बच्चे अपीयर होते हैं। और पहले स्टेज जेई मेंस में कितने लोग क्वालिफाई करते हैं, पास करते हैं, तो 2.5 लाख लोग पास कर जाते हैं। अब स्टेज 2 की बात करते हैं, तो स्टेज 2 है अपना जेई एडवांस, जहां से हमें क्या मिलने वाला है, जेई एडवांस्ड, इससे हमें क्या मिलने वाला है, तो इससे हमारा प्यारा गोल जिसके बारे में पूरी की पूरी वीडियो है, विच इज़ आईआईटी, हमें यहाँ से मिलने वाला है। बट जेई एडवांस्ड में हमने देखा कितने बच्चे अपीयर होंगे, तो 2.5 लाख बच्चे अपीयर होंगे, है ना। कितने बच्चे अपीयर होंगे, 2.5 लाख। लेकिन सेलेक्ट क्या होंगे, सेलेक्ट लगभग 20 से 25 हजार लोग क्या करते हैं, क्वालिफाई करते हैं। ये चीज़ अलग है, 20 से 25 हजार लोग क्वालिफाई करते हैं, बट इनमें से सिर्फ दस हजार, टेन के लोग ही क्या कर पाते हैं, आई आई टीज़ में पहुंच पाते हैं। जितनी हमारे 23 आई आई टीज़ हैं उसमें पहुंच पाते हैं। आप समझो रेशियो समझ सकते हो, लगभग 1% से भी कम का रेशियो है।
बारह लाख बच्चों, बारह लाख का एक परसेंट क्या हो गया, बारह हज़ार। लेकिन यहाँ पे कितने लोग जा पा रहे हैं, सिर्फ दस हज़ार, टेन के स्टूडेंट्स ही कहाँ जा पाते हैं, आई आई टीज़ में जा पाते हैं। तो ये चीज़ आपको बड़ी मज़ेदार हो जाएगी, ये चीज़ समझना पड़ेगा कि क्या प्रोसेस है, क्या चीज़ें हैं। तो सबसे पहली चीज़ क्या हो गई, टेन के स्टूडेंट्स ही कहाँ जा पाते हैं, आई आई टीज़ में जा पाते हैं। टोटल हमने देखा कितने लोगों ने भरा था, टोटल भरा था यहाँ पे बारह लाख बच्चे। बारह लाख का अगर एक परसेंट आप लेते हो दोस्त तो बारह हज़ार आने वाला है, और टेन के स्टूडेंट्स ही जा पाते हैं कहाँ पर, आई आई टीज़ में। अब जेईई मेंस की बात करें कि कब कब एग्जाम होता है और कौन कंडक्ट कराता है, तो कंडक्ट कराता है एन टी ए, जिसे नेशनल टेस्ट, टेस्टिंग एजेंसी भी बोल सकते हैं, उसका नाम ही है full form national testing agency. Mode of exam की बात करूँ तो सी बी टी मोड होता है, which is computer based test. Computer based test जो भी होगा आपका कंप्यूटर बेस्ड होगा, मतलब ऑनलाइन मोड में होने वाला है। कब कब एग्जाम होता है, टाइमिंग, तो अब N T A JEE mains का एग्जाम दो बार कराती है एक साल में, मतलब आप तीन साल अपीयर कर सकते हो टोटल छः एग्जाम्स में, और एक साल में दो बार एग्जाम होगा। कब कब होगा, एक तो या तो आपका जैन में होगा, दूसरा या तो आपका अप्रैल में होगा। दो एग्जाम हर साल आप दे सकते हो, पहला जनवरी में, दूसरा अप्रैल में। अब इन दोनों में से जो भी आपका बेस्ट स्कोर होगा वो कंसिडर किया जाएगा जेईई मेंस के लिए। तो अच्छी बात है, दो अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही है एक साल में, बहुत अच्छी बात है। अच्छे से प्रिपेयर करो, जनवरी में एक एग्जाम दो, एक अप्रैल में दो, दोनों में से जो बेस्ट होगा उसको कंसिडर करके आपको क्वालिफाई कराया जाएगा जेईई एडवांस्ड के लिए। तो ये तो बहुत अच्छी बात है, दो बार आप अपीयर करते हो हर साल, पर ईयर, इसको लिख लेना, पर ईयर, हर ईयर में आप दो बार इसको अपीयर कर सकते हो। और कब अपीयर करोगे, ट्वेल्थ में, थर्टींथ में और फोर्टीन्थ में। सीबीटी मोड होगा, कंडक्ट कौन कराता है, एनटीए कंडक्ट करवाती है। अब जेईई एडवांस की बात करूं तो जेईई एडवांस हर साल सिर्फ एक बार वन चांस मिलता है per year, one chance per year आपको मिलेगा। वहाँ पे टू चांस पर ईयर था। अब ये कब कब आप दे सकते हैं, तो ये आप दे सकते हैं ट्वेल्थ के टाइम दे सकते हैं एंड थर्टींथ के टाइम दे सकते हैं, जस्ट एक साल बाद। बस दो साल आपको इस एग्जाम को देने के लिए मिलेगा, पहला ट्वेल्थ के साथ और एक ट्वेल्थ के बाद। जीवन भर वाली बीमा यहाँ पर नहीं चलती है कि लाइफ के बाद भी, लाइफ के साथ भी और लाइफ के बाद भी, वो वाली बीमा नहीं है। ट्वेल्थ के साथ और ट्वेल्थ के बाद एक साथ, एक बाद, बस दो चीज़ दो ईयर में दे सकते हो। और फोर्टीन्थ में आप जेईई मेंस तो दे सकते हो, but you are not eligible for the JEE advanced, ठीक है। अब इसकी बात करूं तो ये भी कौन सा मोड में होगा, सीबीटी मोड में होगा, that is computer based test होगा ये भी। और किस मंथ में होता है तो इसकी बात करूं, या तो मोस्टली ये मई में हो जाता है या फिर इस साल अभी आपके एग्जाम्स जून में हैं, तो मई या जून में से किसी भी एक मंथ में ये एग्जाम आपका पड़ सकता है, किसी भी एक मंथ में आपकी एग्जाम कंडक्ट कराया जा सकता है। तो ये Complete detail हो गई आपकी जेईई एडवांस्ड के लिए। आई आई टीज़ इसी के थ्रू मिलेंगी, बाकी के जो कॉलेजेस हैं वो कहाँ से मिलेंगे, एंड, uh, जेईई मेंस के थ्रू मिलेंगे। और भी इनकी Complete detail आगे हम लोग देखते हुए चलते हैं। अब Eligibility की बात कर लेते हैं, तो Eligibility और भी कुछ है। पहला तो जो आप भाई ट्वेल्थ में दे सकते हो, ये बातें तो बहुत मेच्योरिटी वाली है, तो हर बच्चे को लगभग पता होंगी पहले से, बट और भी Details क्या है उनको समझते हैं। लगभग ढाई लाख बच्चे कहाँ जाते हैं, रिजर्व कैटेगरी इंक्लूडिंग हर कैटेगरी को जेईई मेन पेपर वन में वो सेलेक्ट किए जाते हैं। फिर वो कहाँ अपीयर होते हैं, तो जेईई एडवांस्ड में वो अपीयर होते हैं। ये बात तो मैंने अभी आपको पीछे प्रॉपर समझा दी थी। अब आगे की बात कर लेते हैं, जनरल कैटेगरी का कैंडिडेट है तो उसे एटलीस्ट अपनी ट्वेल्थ बोर्ड में 75 परसेंट मार्क्स स्कोर करना ही पड़ता है। ये उनका क्राइटेरिया है कि अगर आप 75 परसेंट अपनी बोर्ड्स में, ट्वेल्थ की बोर्ड्स में, तो आप समझ सकते हो कि बोर्ड भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये नहीं कि हम अगर किसी Foundation की तैयारी करें तो हमें बोर्ड को निग्लेक्ट करके चलना है, ये मजबूरी बन जाती है कि आप निग्लेक्ट नहीं कर पाते हो। बहुत सारे ऐसे बच्चे देखे गए हैं, जब हम लोग भी प्रिपेयर करते थे, हमारे बहुत सारे ऐसे फ्रेंड्स थे जो जेई एडवांस, जेई मेंस तो क्वालिफाई कर जाते थे, लेकिन बोर्ड्स का वो ध्यान नहीं देते थे, वो सिर्फ कॉम्पिटेटिव रिलेटिव स्टडी करते थे और वहीं पे अटक जाते थे। तो ये चीज़ अभी से आप दिमाग में रख के चलना कि इलेवेंथ ट्वेल्थ इस तरीके से भी आपको पढ़ना। अगर इलेवेंथ नहीं भी मान लो आप कॉम्पिटेटिव बेस पढ़ते हो कोई प्रॉब्लम नहीं, but at least you have to study twelfth according to the board as well as olympiads या फिर आपकी जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की आप तैयारी करो उनको भी ध्यान में रख के करना है। तो बोर्ड इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पे 75% क्राइटेरिया इज मस्ट। अगर आप किसी और कैटेगरी से हो, that is S C S T से हो, तो 65% आपके लिए चल जाएगा। एंड स्टेट बोर्ड के लिए अगर हम बात करें तो स्टेट बोर्ड के लिए आप, आपको टॉप 20 परसेंटाइल अपने हर स्टेट बोर्ड का चेक कर लीजिएगा कि टॉप 20 परसेंटाइल कितना होता है। अब जैसे यूपी बोर्ड की बात करो, स्टेट बोर्ड की, तो वो 75 में भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, वो 75 के नीचे भी हो सकता है। तो स्टेट बोर्ड के लिए आपको टॉप 20 परसेंटाइल देखना पड़ेगा, मतलब टॉप 20 परसेंटाइल में कितने परसेंट तक के बच्चे आ रहे हैं, है ना, तो वो चीज़ आपको देखनी पड़ेगी। इसके बाद candidate is eligible to appear JEE advance two consecutive from the appears in standard twelfth, ये तो हमने बात कर ही ली थी। Candidate who joined any of IIT BHU या फिर कोई भी आईआईटीज अगर आप ज्वाइन कर पाते हो तो आप फर्दर किसी भी आईआईटी का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल नहीं हो। जैसे कुछ बच्चे ये भी करते हैं कि फर्स्ट टाइम उन्होंने एग्जाम दिया, उन्होंने आईआईटी नहीं क्लियर कर पाया, बट मेंस के थ्रू उन्होंने कोई एनआईटी का कॉलेज ले लिया और वहां से फिर आईआईटी की तैयारी करके फिर से आईआईटी का एग्जाम दे सकते हो। बट अगर आप ये कर रहे हो कि आपने मेन्स क्वालिफाई कर लिया, एडवांस क्वालिफाई कर लिया और लोअर वाली आईआईटीज आपको मिल गई, जो कि हमने रैंकिंग देखी उसमें से लोअर मिल गई और फिर से आप आईआईटी की प्रिपरेशन करना चाहते हो, तो that will be not allowed, वो अलाउड नहीं है, आप फर्दर उस चीज़ की प्रिपरेशन नहीं कर सकते हो। फिर आपको क्या करना पड़ेगा, वहीं पढ़ना पड़ेगा जहां आपने एडमिशन लिया हुआ है। और भी कुछ आगे चल के चीज़ें बात करते हैं, that is कौन कौन से अब कोर्स आईआईटीज हमें ऑफर करती है उनकी बात करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम अंडर ग्रेजुएट की ही हम बात करेंगे तो उसमें आपको सबसे जो जरूरी चीज़ मिलती है बीएससी, फिर डुअल डिग्री दैट इज जिसे हम बीटेक प्लस एमटेक बोलते हैं, फिर इसके बाद dual degree BSc and MSc भी मिलता है, बैचलर ऑफ आर्किटेक्ट भी मिलता है एंड बैचलर ऑफ डिजाइन भी मिलता है। अगर हम बात करें डुअल डिग्री को छोड़ के, जिसकी हमारी यहाँ पर हम पूरी की पूरी चर्चा करने आए हैं, BTech bachelor of technology that is B tech, ये तो मेन ही हो गया। अब यहाँ पर अगर आप बीटेक है एमटेक भी कर रहे हो, ये डुअल डिग्री भी प्रोवाइड करते हैं, तो ये तो मेन हो गई भाई जिसकी हमें चर्चा करने वाले थे कि बीटेक बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी, इसकी कंप्लीट आपकी कोर्स ये भी ऑफर करता है और ये कुछ एडिशनल कोर्सेज है जिनको यहाँ पर हमने डिस्कस किया। पहला तो बीटेक, बाकी उसके साथ साथ ये सारी चीज़ें, तो बीएससी भी एक अच्छा रोल हो सकता है, वहाँ से ऑफर किया जाता है। और भी बहुत सारे कोर्सेज हैं, बट मेनली हम, हमें जो समझना, आप आई थिंक इतने में ही कुछ कुछ टारगेट कर रहे होगे, अगर कुछ और टारगेट करो तो वो भी कमेंट बॉक्स बताओ, वहीं पर आपको मैं आंसर कर दूंगा वो ऑफर करती है या नहीं करती है।
चलो इसके बाद ब्रांच की बात कर लेते हैं। तो कुछ सेलेक्टिव ब्रांच जो कि टॉप ब्रांचेस हैं, और भी ब्रांचेस होती हैं, तो मैं उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रॉपर डिटेल सारी ब्रांचेस लिख दूंगा, तो आप वहां से भी चेक कर सकते हो। सबसे पहले टॉप में जो चल रही भाई आजकल कंप्यूटर साइंस, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना है हमें, तो हम फटाक से यहाँ पर चले जा रहे हैं। कोई भी डेवलपमेंट करना है हम यहाँ पर चले जा रहे हैं, ऐप बनाना है आपको यहाँ पर चले जाओ। तो जो भी चीज़ें हैं computer science, mechanical engineering, aeronautical engineering, electrical engineering, chemical engineering, electronics and communication, automobile, aerospace, petroleum, industrial, civil engineering, electronics engineering, marine engineering, electrical engineering, और भी बहुत सारे हैं, फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग, माइनिंग इंजीनियरिंग, बहुत सारे ब्रांचेस अभी इसमें और भी ऐड हो सकते हैं, बट ये कुछ मेन है। आई थिंक आप इसमें से ये भी कमेंट कर बताओ आप कौन सा तुम ब्रांच इसमें सेलेक्ट कर रहे हो, क्या तुम चीज़ें सोच रहे हो, अगर सेलेक्ट भी कर रहे हो तो क्या बनना चाह रहे हो उस ब्रांच के थ्रू, है ना। कंप्लीट अगर डिटेल चाहिए किस ब्रांच से क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं तो उसके लिए भी आपको कमेंट करना पड़ेगा। कमेंट करोगे तभी तो हम पढ़ेंगे और इसके बाद एक कंप्लीट डिटेल वीडियो उसकी बनाने की कोशिश करेंगे। चलिए इसके बाद बात कर लेते हैं प्रिपरेशन। अब देखो प्रिपरेशन की बात आती है कि भैया हम प्रिपरेशन कब से करें, क्या करें, तो उसकी बात हम समझते हैं। तो प्रिपरेशन आप ये सारी चीज़ें हम ध्यान में रखते हुए करें कि जो जनरल ट्रेंड चलता है इसकी प्रिपरेशन कब से करते हैं और कैसे कैसे। तो सबसे बात करूँ तो हम लोग पहले नाइन्थ में शुरुआत इसकी कर देते हैं बहुत सारे बच्चे, जिसे हम प्री Foundation का नाम देते हैं दोस्त। प्री Foundation जो हम इसकी तैयारी अगर नाइन्थ से ही कर दें तो इसकी नाम सिंपल सा क्या हो जाता है, प्री Foundation. फिर आगे चल के हो सकता है आप इलेवेंथ या फिर ट्वेल्थ से शुरू करें, है ना। नाइन्थ से आपने कर दिया तो उसे हम Foundation बोलते हैं, बेसिकली Foundation बोला जाता है। कहीं भी आप जाओगे तो इसे Foundation बोला जाता है। या फिर अगर आप थर्टीन एक साल आपने ड्रॉप लिया हुआ है तो ये भी अवेलेबल है, जिसे हम टारगेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, टारगेट बोलते हैं, है ना, कि आप एक साल बाद ड्रॉपर टारगेट बोलते हैं या फिर ड्रॉपर भी बोला जाता है आपको कि आप एक साल ड्रॉप करके इसकी स्टडी कर रहे हो। तो ध्यान से समझो, जो बच्चा नाइन्थ से तैयारी करेगा ट्वेल्थ में अपीयर करेगा, चार साल कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए इनको मिलते हैं, कंप्लीट फोर ईयर्स। अगर यहाँ पर कोई बच्चा मान लीजिए इलेवंथ में शुरू कर रहा है तो टू ईयर्स उसको मिलने वाले, अगर ट्वेल्थ में करेगा तो वन ईयर्स मिलने वाले, और यहाँ पर तो आपको ऑब्वियसली हमेशा के लिए वन ईयर्स मिलता है। और सबसे ज़्यादा पीयर प्रेशर यहीं पर होता है भाई। अगर हम ड्रॉपर की बात करें, आपने इलेवेंथ पढ़ा, ट्वेल्थ पढ़ा, नहीं हुआ, फिर एक लास्ट साल आपने ड्रॉप लिया, अपना पूरा का पूरा साल वेस्ट कर रहे हो ना, तो आप उस साल बोर्ड्स कर रहे हो ना कुछ कर रहे हो, आप एक पूरा का पूरा साल अपना इन्वेस्ट कर रहे हो, वेस्ट तो नहीं कहूँगा, इन्वेस्ट कर रहे हो। अगर वहाँ से रिजल्ट नहीं मिला तो बहुत प्रॉब्लम होती है, बहुत तकलीफ होती है, है ना। तो प्रिपरेशन एटलीस्ट आपको प्री Foundation से ही शुरू करनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पर ब्रेन, देखो बात करूँ अगर आप नाइन्थ में हो या फिर टेंथ में हो ना, तो ये ब्रेन ऐसा होता है इस टाइम पे ब्रेन कि बहुत सारी चीज़ों को बहुत जल्दी कैप्चर करता है और वहीं से एबिलिटी भी डेवलप होती है कैप्चरिंग की। जब कैप्चरिंग डेवलप होगी तभी, अब देखो माना जाता है ऐसा कि आईआईटीज़ में जो बच्चे जाते हैं वो शार्प माइंडेड होते हैं, माना जाता है, मैं नहीं कह रहा हूँ कि जो नहीं जाते हैं वो भी वो नहीं होते हैं, वो भी होते हैं, बट मोस्टली जो जाते हैं वहाँ शार्प माइंडेड ही जाते हैं, है ना। कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट जरूर है, लेकिन ये है ट्रू है कि भाई जो भी आईआईटीज़ में जाते हैं वहाँ शार्प माइंडेड ही जाते हैं, है ना। ये बात आप कह सकते हो, क्योंकि आपको जो जेई एडवांस जो हमने पेपर देखा जेई एडवांस, वो पेपर ऐसा नहीं मिलता कि आपको बस आ गया और मिल गया कर लिए। जेई एडवांस बहुत अलग पेपर है, ऐसा क्वेश्चन आएगा कभी तुम देखे नहीं होगे जीवन में, वो कभी आज तक बना ही नहीं होगा उस फॉर्मेट का, ना क्वेश्चन देखे होगे ना तुम लगाए होगे।
वो टोटली डिफरेंट पेपर होगा, टोटली नया पेपर होगा। अगर किसकी हम बात करें दोस्त, तो ये जेई एडवांस की मैं बात कर रहा हूँ। इसका जो पेपर हमारे सामने आएगा जेई एडवांस्ड का पेपर, वो कंप्लीट नया होता है, वो पहली बार ही वो क्वेश्चन फ्रेम ही हुआ होता है। आप सोचो कि हर आईआईटी से 10 से 12 प्रोफेसर जाएंगे, क्वेश्चन को प्रिपेयर करेंगे, तो वो प्रोफेसर्स बनाते हैं, है ना। तो सोच लो कि कितना डिफरेंट है और कितनी चीज़ें नहीं है। तो इसके लिए आपकी थिंकिंग प्रोसेस तो लगेगी, आपकी खुद की अप्रोच, आपके थॉट प्रोसेस सब यूज़ होगा उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो तुम इनबिल्ट अपने आप को वैसा बनाओगे तभी तुम सॉल्व कर पाओगे, अदरवाइज फिर तो नहीं होने वाला, है ना। तो अगर बात करूं प्री Foundation की, तो प्री Foundation हम भी आज से, हमारा एम ही है यार कि जो बच्चे neet के लिए टारगेट कर रहे हैं या फिर आईआईटी के लिए टारगेट कर रहे हैं, उन्हें जितनी भी हेल्प हो पाए हम अपनी तरफ से पूरी प्रोवाइड करें। तो आप सभी लोगों के लिए एक स्पार्क बैच भी हमने रखा है, बहुत प्यारा सा बैच है जिसमें हम बहुत अच्छी मेहनत कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं। कहने का मतलब हम बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड करने वाले हैं। अभी मैं आगे दिखाता हुआ चलूँगा, बट उससे पहले अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में भी नहीं हो तो मेक श्योर टेलीग्राम ग्रुप भी आप ज्वाइन कर लो, Rankers Foundation, आप जाके सर्च भी कर सकते हो, या फिर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से भी आप जाके इस ग्रुप को ज्वाइन करिए, क्योंकि प्री Foundation से रिलेटेड जो भी आपको डेटा होगा, जो भी हेल्प हो पाएगी, वो सब कुछ आपको वहां पे मिल रहा होगा। तो make sure you have to join that. अगर हम आगे बात करें कुछ Details बेसिकली मैं इस बैच की आपको दे दूं, तो यहाँ इस बैच में आपको कंप्लीट 40 से 45 मिनट के वीडियोज लेक्चर मिलने वाले हैं, पीडीएफ नोट्स हर चीज़ें मिल जाएंगी, डेडिकेटेड डाउट सॉल्विंग होगा, पर्सनल मेंटरशिप जो कि आप हो सकता है आप सोच रहे हो चीज़ें लैग कर रहे हो, आप देखो ऐसा होता है ना किसी चीज़ की हम शुरुआत करते हैं एक दो महीने बहुत अच्छे से चलता है, बाद में फिर बहुत सारी चीज़ें लैग होने लगती हैं, भैया नहीं समझ में आ रहा है, मोरल डाउन हो रहा है, मोटिवेशन डाउन हो रहा है। तो उस चीज़ के लिए हम है कि जहाँ तुम गिरोगे वहाँ आपको उठाएंगे, जहाँ गिरोगे वहाँ उठाएंगे, तो पीछे ऐसे हाथ पकड़ के खड़े कि तुम ऐसे टिल्ट हुए नहीं, हम तुम्हें सीधा कर देंगे। तो उस चीज़ के लिए personal mentorship is very required. Daily DPP आपको प्रॉपर मिल जाएगी हर लेक्चर के बाद, complete foundation preparation including olympiads. अब देखो ओलंपियाड्स के बारे में मैंने पहले भी बोल रखा है कि अगर आप iit jee टारगेट करो एटलीस्ट नाइन टेंथ से आप किसी न किसी ओलंपियाड की तैयारी करो। अब यहाँ पे एक जो मैं एक्स्ट्रा चीज़ अगर आपको बताऊं, एक्स्ट्रा चीज़, तो वो ये है कि जो भी हम प्रॉब्लम्स करेंगे या फिर हम कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, जो भी हम पढ़ेंगे एक्स्ट्रा तो पढ़ना ही पढ़ना है क्योंकि Foundation कर रहा है, वो आपको मैं दिखाऊंगा कि कैसे ये जेई में पूछा गया है, जेई में पूछा गया है, इवन नाइन्थ टेंथ में ही ये चीज़ें मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। देखो जो आप नाइन्थ की चीज़ें ना वो कुछ कुछ आपको इलेवेंथ में मिलेंगी ही मिलेंगी, फिजिक्स में तो एटलीस्ट मिलेगी ही मिलेगी, और जो टेंथ की चीज़ें हैं वो आपको ट्वेल्थ में मिलेंगी ही मिलेंगी। तो इनसे रिलेट करके जितने भी टॉपिक्स होंगे जो नाइन्थ के डायरेक्ट इलेवेंथ में हैं, उनके ऐसे क्वेश्चन जो कि जेई में पूछे गए वो आप नाइन्थ में कर रहे होगे, ये मेरी गारंटी, और मैं दिखाऊंगा आपको कि देखो ये जेई में पूछा हुआ है और मैं नहीं कराऊंगा, खाली क्वेश्चन लेके आ जाऊंगा बोर्ड पर और तुम करोगे क्योंकि तुम वो कॉन्सेप्ट सीख चुके होगे। मैंने पिछले साल भी बैचेस में क्वेश्चंस कराए हैं, मैंने शॉर्ट वीडियोस भी दिखाए हैं, मैं लिंक हो सकता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूं, मैंने चीज़ें पढ़ाई हुई हैं ऑनलाइन फ्री बैच में। तो अब सोचो कि पेड में मैं कितनी मेहनत कर सकता हूँ उस चीज़ को आपको दिलाने के लिए। तो ज्वाइन करना है अगर आपको, तो आप सिंपली क्या कर सकते हो, कैसे इस चीज़ को ज्वाइन कर सकते हो, तो आपके पास Rankers NTSE का ऐप मिल जाएगा, जाके आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी, या फिर जहाँ से गेम डाउनलोड करते हो ना प्ले स्टोर, वहीं से जाके Rankers NTSE का ऐप डाउनलोड कर लेना, आपको स्पार्क बैच दिख जाएगा, जाके बाई नाउ पे क्लिक करना और बाई नाउ पे जैसे ही क्लिक करोगे एक ऑफर कोड आपके पास होगा NTSE 2024, अगर आज करते हो तो आज ही तक होगा आई होप। फिर बाई नाउ पर क्लिक करिए और जो भी ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं यहाँ पर फटाफट से जाके उनको इनरोल कर लीजिए। तो ये कुछ आपके हो गए भाई बात। अगर हम बात करें कुछ आपको कैंपस दिखा देता हूँ, यहाँ पर दिख रहा होगा इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, आपको कितना प्यारा कैंपस दिख रहा है भाई। यहाँ पर भी देखो, ये भी बड़ा प्यारा कैंपस दिख रहा है। इधर देख लो भाई आईआईटी गुवाहाटी देख सकते हो, कितना प्यारा कैंपस दिख रहा है। तो आप यहाँ की लाइफ सोच सकते हो, हर चीज़ से परे है ना, दूर दुनिया से, देश दुनिया से परे भाई, अपने सपनों का जीवन जी रहे हो तुम, अच्छी लाइफ जी रहे हो, अच्छे स्टैंडर्ड में जी रहे हो, ब्रेन माइंड के साथ जी रहे हो, गुड माइंड्स के साथ जी रहे हो, शार्प माइंड्स के साथ जी रहे हो, तो उनके साथ जियोगे तुम्हारी थॉट ऑलरेडी बढ़ जाएगी, हर चीज़ बढ़ेगी। अब कुछ हम लोग यहाँ पे सक्सेसफुल आईआईटीएंस की बात कर ले, जिनका नाम आपने बहुत देखा होगा, विश्वपति सरकार, जितेंद्र कुमार है ना, चेतन भगत जी, और भी बहुत सारे, मैं नहीं बोल रहा हूँ नहीं है, सुंदर पिचाई है, और भी बहुत है, गौरव तनेजा आपने देखे हो, यूट्यूबर है। आप कमेंट करके बताओ कितने आईआईटीएंस को तुम जानते हो, ये भी बताओ। मैं सिर्फ कुछ ही को सेलेक्ट किया हूँ, मैंने ये नहीं बोला कि मैं बहुत लोगों को सेलेक्ट कर सकता था। यहाँ पर नंदन नीलकानी जी हैं, ये भी को फाउंडेड इन्फोसिस, एक बहुत बड़ी कंपनी है। जब आप जाओगे तो आपको पता चलेगा कि ये भी बहुत बड़ी कंपनी है। हर बच्चा हर कॉलेज से, जितने भी आपके इंजीनियरिंग कॉलेज हैं, प्राइवेट से लेके हर चीज़, हर बच्चा इन्फोसिस में एटलीस्ट प्लेसमेंट पाई जाता है, है ना। तो एटलीस्ट बहुत बहुत अच्छी चीज़ भाई, को फाउंडेड उन्होंने किया हुआ। और इनका नाम तो आपने चेहरे से तो आप इनको बाय द वे नहीं जानते हो, बट इनका नाम आपने जरूर जीवन में एक बार सुन रखा होगा, दुव्वुरी सुब्बा राव, है ना। सुना होगा कि नहीं सुना होगा? कभी नोट देखे हो सौ दो सौ का, उस पर साइन करते थे। आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं और ट्वेंटी सेकेंड गवर्नर रह चुके हैं, ये फॉर्मर गवर्नर हैं और रिटायर्ड आईएएस भी ऑफिसर थे। अब सोच सकते हो कितना टैलेंटेड माइंड होगा इनका। अब कुछ नाम्स भी मैं यहाँ दिखा दे रहा हूँ। सबसे पहला Arvind Kejriwal ji, current prime sorry chief minister हमारे दिल्ली के प्राइम मिनिस्टर नहीं है, कोई ट्रोल नहीं करेगा भाई। एजुकेशन कहाँ से इन्होंने की है? आईआईटी खड़गपुर से, और आईआरएस ऑफिसर भी थे ये before turning into social worker. Manohar Parrikar ji CM of Goa, ये भी कहाँ से पास किया हुआ उन्होंने? आईआईटी बॉम्बे से पास किया हुआ। देखो तुम देखते चलो आगे और भी देखो, यहाँ पर Narayan Murthy co founder of Infosys, education IIT Kanpur से किया हुआ इन्होंने। Sachin Bansal, Binny Bansal, founder of Flipkart, you rose use करते हो भाई, जानते हो लोग कहाँ से पढ़े हुए हैं? आईआईटी दिल्ली से पढ़े हुए हैं। Rohit Bansal co founder and Snapdeal, सुने होंगे स्नैपडील, ये भी कहाँ से पढ़े हुए थे? आईआईटी दिल्ली से पढ़े हुए थे। भाविश अग्रवाल अगर हम बात करें एंड अंकित भाटी, तो ये भी ओला कैब फाउंडर आईआईटी बॉम्बे से ये भी पढ़े हुए हैं। दीपिंदर गोयल एंड पंकज चड्ढा, ये भी कहाँ से, फाउंडर ऑफ जोमाटो। रोज खाना मंगवाते हो लेकिन ये नहीं पता है कि खाना मंगवाते हो कौन बनाया उस चीज़ को, कौन को फाउंडर कौन था उसका, आईआईटी दिल्ली से पढ़े हुए। संजय सेठी की बात करें, founder and CEO of ShopClues, IIT BHU and Delhi से यहाँ पर उन्होंने एजुकेशन ली हुई है। अब सुंदर पिचाई साहब को कौन नहीं जानता, रोज गूगल यूज़ करो तो एटलीस्ट इतना तो तुम जानते ही हो।
है ना, CEO of Alphabet N C and Google, IIT Kharagpur से इन्होंने पढ़ाई की थी। आगे की एजुकेशन भी बहुत डिफरेंट है इनकी, बट आईआईटी खड़गपुर से इन्होंने भी पढ़ा था। एंड आईआईटी रुड़की से अमीर सिंघल जी हैं, जो कि Google and head of Google research team है, search team. Bharat Desai richest IITian, देख लो ध्यान से, richest IITian and co founder and chairman of Syntel, IIT Bombay से इन्होंने पढ़ाई की हुई है। तो ये कुछ नाम थे। अब हम बात कर लेते हैं टारगेटिंग आईआईटी की। अगर आप आईआईटी को टारगेट कर रहे हो तो व्हाट यू शुड डू, और अगर नाइन्थ में हो, टेंथ में हो, इलेवंथ में हो, ट्वेल्थ में, कहीं पर भी हो, एक चीज़ की तैयारी जरूर शुरू कर देना, दैट इज़ अपनी ब्रेन की प्रिपरेशन की तैयारी। अपने आप को पहले मेंटली प्रिपेयर करो कि हाँ तुम्हें वो चीज़ देनी है, और अपने आप को पहले ये तुम बताओ कि हाँ मुझे वही चाहिए जो मैं देख रहा हूँ, मैंने डिसाइड किया। तो पहली चीज़ तुम खुद डिसाइड करो तुम्हें क्या चाहिए, फिर उसके बाद उसकी तैयारी शुरू करो। तो अगर नाइन्थ में हो तो भाई जरूर आपको प्री Foundation तो स्टार्ट कर ही देना चाहिए। प्री Foundation कहने का मतलब जितने भी ओलंपियाड्स हैं अगर आपके लेवल पर, उनकी एटलीस्ट तैयारी शुरू करो, जो बहुत मदद करेंगे आपकी आगे की फ्यूचर की तैयारी के लिए। और अगर हो तो भाई understand the competition of JEE, पहले तो जेई को समझो कि कितना कॉम्पिटिशन है। अबाउट वन परसेंट लोग ही आईआईटी में जा पाते हैं अबाउट, अब तो वो भी कम हो गया होगा, बारह लाख बच्चे हर साल बढ़ ही तो रहे हैं, बच्चे रिपीट कर रहे हैं जो, तो लगभग एक परसेंट के आसपास बच्चे ही सेलेक्ट हो पाते हैं आईआईटीज़ में। तो अब पहले कंपटीशन को समझो, फिर उसके अकॉर्डिंग तुम अपनी मेहनत को देखो कि इतना कंपटीशन और मैं क्या मेहनत कर रहा हूँ। तुम्हें टॉप वन परसेंट में आना पूरी इंडिया में, तो सोचो कितना कंपटीशन होगा तुम्हारे लिए। Focus on understanding the concept. मैंने बोला कि आईआईटी जेई जो हम एग्जाम दे रहे हैं, जेई एडवांस्ड, तो यहाँ पे जो भी आपको क्वेश्चन मिलेगा वो आप जीवन में पहली बार देखोगे। आपके आपके टीचर जो देखते हैं वो भी जीवन में पहली बार वो क्वेश्चन देख रहे होते हैं। तो एटलीस्ट आपको उतना माइंड तो होना चाहिए उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो जेई एडवांस का क्वेश्चन है, मजाक नहीं है। नई नए क्वेश्चन से बारह से तेरह प्रोफेसर लगते हैं हर अलग अलग आई आई टीज़ को उस चीज़ को प्रिपेयर करने में, और आई जेई एडवांस के एग्जाम अलग अलग आई आई टीज़ हर साल कंडक्ट कराती हैं। तो आप समझ सकते हो क्वेश्चंस कैसे आते होंगे, एक बार देख लेना जाके, समझ में आ जाएगा। Start solving pre foundation books, अगर नाइन्थ में हो, टेंथ में हो तो प्री Foundation की बुक को स्टार्ट कर दो, अभी से सॉल्व करना, और जो भी ओलंपियाड्स उनके लिए प्रिपेयर करना एटलीस्ट शुरू कर दो। और दूसरी चीज़, जो बच्चे स्पार्क बैच में इनरोल करना चाहते हैं आप इनरोल कर लो, बहुत सारी चीज़ें सीखोगे, इसकी गारंटी अगर हम बोल दूँ यहाँ पर मैं गारंटी, तो ये भी कोई गलत, गलत बात नहीं होगी, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपकी आईआईटी में जो भी रिक्वायर्ड होंगी बहुत सारी चीज़ें आप सीख जाओगे नाइन्थ और टेंथ में ही। तो आगे हम कुछ that is coming to doubts, अब बात कर लेते हैं भाई, जो भी तुम्हारे मन में डाउट्स होंगे रिगार्डिंग आईआईटी जो भी होगा उसको कमेंट कर देना, अगर वहाँ पर पॉसिबल होगा तो मैं वहीं पर आपको चीज़ें बता दूंगा, अदरवाइज आपके लिए एक सेपरेट वीडियो शॉर्ट्स में बनाने की कोशिश करूंगा। तो जो भी रिक्वायरमेंट होगी आपकी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, वो तुरंत पूरी कर दी जाएगी इस चैनल की। यही हमारी एम है कि हम आपके रिक्वायरमेंट्स को पूरा करें, उस पर पूरा काम हम जोरों शोरों से कर रहे हैं। तो आगे बस थैंक यू, आई होप आपको complete detail पता चल गई होगी आई आई टीज़ के बारे में। अगर कुछ और डाउट होगा फिर से मैं बोल रहा हूँ, कमेंट सेक्शन खुला है, जाओ कमेंट करो और गोल कमेंट करना मत भूलना। बाय बाय, जय हिंद।